नमस्कार साथियों सीजी जाववेजुकेशन में आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है साथियों देख सकते हैं हाई कोट में 90 से ज़्यादा याचिका हैं जानी कौन सी भरती पर लगे हैं ऐसी भरती है 36 व्यापम द्वारा आयोजित जिसमें 90 से ज़्यादा हाई कोट द्वारा याचिका लगा हुआ है पुले बात करेंगे इस भरती पर की आखिर वो कौन सी भरती है जो इतना खासा हुआ भरती है जो साथी नए हैं भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे व्यापम से हुई पुलीस भरती बनी सबसे विवादित भरती की मैं बात करूँ तो पुलीस विभाग में जो ऐसा ही भरती की हुई है वे हैं क्योंकि हाई कोट में 90 से भी अधीक जो याचिकाएं हैं इस भरती में लगी हुई है अब जो candidates हैं परिक्षार्थी हैं सुको जाने की भी तयारी कर रहे हैं देख सकते हो यहाँ पर फुरी details सो हो रही है सुवेदार सब इस्पेक्टर भरती परिक्षा प्रदेश के इतिहास में संभवता सबसे जो विवादित भरती है वो बन गई है अब तक करीब 90 आचिकाएं लगाई जा चुकी है हाई कोट ने व्यापम DGP समेथ अन्य को नोटीस भी जारी किया है अब कुछ अभ्यर्थी सुप्रीम कोट की भी जान तयारी कर रहे हैं सुप्रीम कोट जाने की भी तयारी कर रहे है अभ्यर्थियों को कहना है कि व्यापम ने परिक्षा को लेकर अपने ही नियमों का पालन नहीं किया है ग्यातोजातियों की छत्रियर व्योशाइक परिक्षा मंडल ने सब इस्पेक्टर, सुवेदार, ब्लाटून कमांडर और अन जितने भी पधया था नाओसोएक खतर पदों पर भरती जो परिक्षा है उनतिज जन्वरी 2023 को अवित की थी परिक्षा में विभिन जो जगहों पर परिक्षा सेंटर भी बनाया गया था देखो प्लाटून कमांडर की सुची में महिलाओं को जगा जबकि प्लाटून कमांडर में 247 पदो पर भरती होई थी विग्यापर में विशेश रूप से उल्ले किया गया था कि महिलाओं में द्वारों का प्लाटून कमांडर के लिए पातरता नहीं होगी जबकि 16 मई 2023 को मुख्य परिक्षा के लिए जो पात्र अभ्यर्थी आये उसमें महिलाओं के भी नाम डाल दिये गए है अभ्यर्थियों का कहना है कि इसी वज़ा से 1843 पुरुस अभ्यर्थी सार्रिक दक्षता परिक्षा में सामिल नहीं हो पाएंगे देखिए इसमें कहीं न कहीं साथियों जो नियम पहले से बनाये जा चुके थे पहले से जो नियम बनाये गए थे उस नियम में उस नियम के अधार पर व्यापम ने जो है परिक्षा परिक्षा परणाम जारी नहीं किया है इसलिए मेरिट की जो सूची जारी की गई है सीजी व्यापमद्वारा तो मेरिट सूची को ही चुनोती दिया गया है सूची में देखे 20 गुना अभ्यत्यों को मेरिट के अधार पर चैनित किया जाना था लेकिन प्रारंभीक परिक्षा में ही वर्तमान छटनी सूची तयार कर देगी है जबकि प्रारंभीक परिक्षा में 20 गुना जो है देखे 20 गुना सीट पर बुलाना था जितने सीट है उसके 20 गुना पर बुलाना था लेकिन सुरू से ही छटनी कर दिया गया है साथी साथ भूद पूरो सैनिक के जो अभ्यर्थी है वे भी जो है हाई कोट चले गया है और उनके माध्यम से भी याचिका दायार की गई है यह वाओ और सिवा स्रिटायर हो चुके भूद पूरो सैनिकों के लिए एक समान फिजिक आसमें ऐसी भरती बनती नजर आ रही है जो पूरी तरीके से हाई कोट के भेट चड़ रही है फिर आल इस वीडियो भी इतना ही जो साथी नए है भई चैनल को सब्सक्राइब करेंगे जए